मानी सवापती महोदे आज जब हम लोग इस काल खंड में खड़े हुए हैं तो मुझे लगता है कि जब मैं कुशुरा वस्था में था और शीराम जन भूमी का अंदोलन प्रारम हुआ था उस महान यग्य में जिसमें करोणों लोगों ने कई पीडियों तक अपनी आहूती दी उसकी पूना आहूती देखते हुए देखना अपने आप में एक बहुत सुख़द अनुभा होता है और ये काल इसलिए भी अधिक महत्पून है कि ये भारत के अमरत काल का ही काल खंड नहीं है बलके शीराम मंदिर के माध्यम से शताब्दियों से सोई हुई भारत की चेतना के पुनह उठकर अग्रसर होने और विश्व को नया संदेश देने का एक संदिकाल भी है और इसलिए मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे मन में एक भाव आया कि ये ऐसा काल था जिसमें बहुत कुछ असंभव लगने वाली चीज भी साकार रूप धारण हुई है तो मेरे मन में ये भाव आया कि मानो अक्षर सभी पलट गए भारत के भाल के साकार हुआ सप्न हर भला को टाल के नए छितिज उभर रहे हैं अमरत काल के और दिव दर्शन हो रहे हैं स्री राम लाल के मनिवर भगवान राम उस भारत की स्वा की अनभूती है जो भारत के सुतनता के बाद निश्चित रूप से प्रकट होनी चाहिए थी जो अनादिकाल से भारत में उत्तर से दक्षन तक उत्तर में यदि गुरु गोविन सिंग जी ने गुरु मुखी में रामावतार लिखा तो दक्षन में तमिल में कंबन रिशी ने वही रामावतारम नाम से ही लिखा तो बंगला में कृतिवास ने रदी लिखा तो हिंदी में तुलसी दास ने लिखा तो उत्तर दक्षन पूरब पश्यम से सब तरफ भारत के प्राण को अनुप्राणित करने वाला यह तत्तु था इसलिए महात्मा गांधी ने भी जिस समय स्वतंता अंदोलन की शुरुवात की तो अपना राजनेतिक दर्शन रखा था राम राज के समाज से लेके आध्यात्म और मन तक विद्यमान थे जिसे हम लोग उस आंदोलन के समय कहते थे कि ये तन प्रभुराम का मन प्रभुराम का तो हर छण बोलिए जै श्री राम की आस प्रभुराम की श्वास प्रभुराम की तो प्रतिछण बोलिए जै श्री राम की मगर आगे समस्या ये थी तो हम कहते थे शासन चलाए चाहें सीने पर गोलियां परवाह नहीं कीजिए शरीर और प्राण की आएं आपदाएं विपदाएं भले कितनी बनाएंगे हम मंदिर सौगंध शिरीराम की और आपदाओं विपदाओं को पार करते हुए वह सौगंध आज कुण हुई इसके लिए अनेका नेक लोगों ने बलिदान दिया देवी दीम पांडे जी से लेके सरदार फकीर सिंग से लेके हजारों संतों से लेके कारसेवकों तक और कोठारी बंदुओं तक परन्तु मैं एक बात कहना चाहूंगा मैं इस विशय पे कोट करना चाहता और आगात करने का प्रयास किया जाता है इसलिए उन्होंने वूंडेट सिविलाइजेशन वर्ड कहा और मैं इसलिए कहरा हूं कि जो इतिहास में प्रत्यक्ष प्रमार थे उनको भी जोटलाने का प्रयास हुआ शीराम जन्मुमी केस के सिर्फ दो उधारन बताना चाहता जब मुकदमा चला तो यह पूछा गया कि भाई पिछले उधारन दीजिए कोई शताब्दियों के तो विप्रीत पक्ष के पास कोई उधारन नहीं थे हमने फॉरेंट ट्रेविलर्स के उधारन कोट किये विलियम फिंच नाम का ब्रेटिश ट्रेविलर आया 161020 के आसपास उसने कहीं पर मस्जिद का उलेक नहीं किया सिर्मंदिर का उलेक किया फ्रेंच टेविलर आया जोजेफ टिफेंथलर 1720 के आसपास तो वो कहता वहां पर चबूतरा है जिसमें कि और एक पक्ष्ट में वो मस्जिद की बात करता है और बताता है कि राम नॉमी पे लाखों की गई है कि 25 निहंग सिक्खों ने आकर कबजा कर लिया है यग्यहवन किया है और मस्जित जनमिस्थान के सब तरफ राम राम लिख दिया और जानते हो उस पर सभापदी मोज़े सिगनेचर क्या है मुतवली मस्जित जनमिस्थान अब बताईए जनमिस्थान पहली F.I.R. मे खुद मुतवली लिख रहा है और उसके बाद इस विशय को इतना बढ़ाया गया और स्वतंता के बाद मैं एक बात कहना चाहता हूँ 22-30 दिसम्बर 1949 की रात को जब स्री राम लला प्रकट हुए उसके बाद ये ध्यान देने होगे बात है ये समुदायों के बीट के संगर तो उने में चार दिन रह गए थे तब संट्रल सुनी वकबोर्ड उसमें पैरोकार बना क्यों कुछ सेकुलरिस्टों ने समझाया कुछ लेटिस्टों ने समझाया और इसका उलेक कि मुहमद साब ने पनी किताब में किया है कि मुस्लिम समाज में बहुत बड़ा तपकाई म बनता था कि हमें इस विशह में पढ़ने की जरूरत नहीं है परंतु राजनीत के चलते हुए भारत के स्वाविवान का विशह यह इसका प्रतीक बना परंतु उसके बाद कोड का निर्णाया आया संपूर्ण मर्यादाओं को पूर्ण करते हुए आज यह दिन आया तो मैं कई बार हम लोगों सका जाता कोड का निर्णाया आया तो इसमें आपने क्या किया तो मैं बताना चाहता हूं हम जब जब सत्ता में आये 1991 में कल्यान सिंग जी की सारकार ने आकर सरसाट एकर ढूमी का अधिक्रण किया उसके बाद याद करिए खुदाई पर रोक लगा दी गई थी तो अटल जी की सरकार आई तो नई टेक्नोलोजी आ गई ग्राउंट प्रेटरेशन रेडार तो रेडार मैपिंग की गई और वो कोड में प्रसुत कर दी गई मतलब आपरेशन पर रोक थी अट्रा साउंड पर तो नहीं थी न तो अट्रा साउंड करके दिखाये क्या देखो भाई अंदर क्या है फिर कोड ने पर्मीशन दी और उसी खुदाई की हुई 2003 में और उसके अंदर जो साक्षे निकले उसी से 30 सितंबर 2010 का लखनो बेंच अपलाबाद आई कोड का जज्जमेंट आया जिसने गर्बग्रह सी राम लला विराजमान को दिया अब अर्वी फारसी के भी थे संस्कृत के भी थे सबके थे तो हमारी सरकार ने आने के बाद अगर 60 साल उसमें लगे थे हो सकता 50 साल इसमें भी लग जाते क्योंकि बहुत से लोग वकील का चोला ओड़कर खड़े होकर ये भी कहते थे फ़ला साल के पीछे ले जाईए इस जज क्योंकि हमारी सरकार तो उसमें विचार करती थी कि हनु मानते ही परसा करिपुन क्रीन ही प्रणाम राम काज की नहीं मोह कहां विश्राम और फिर आपने देखा कि वो जब जज्ज्मेंट आया और ये भी एक सुखत संयोग देखिए कि मानेवर हमसे टीबी डिबेट में अ तारीक नहीं थी वह काल की गती थी और वह तारीक क्या थी मैं बताना चाहता हूं जब रामलला इस बंदिर में आये हैं तो वह Tारीक आई है चार करोड गरीबों को घर लेकर आई है 11 करोड लों के लिए शोचाले लेकर आई है 54 करोड लों के लिए जंधने काउंट लेकर आई है हर गाओं में बिजली, हर गाओं में सडक लेकर आई है और इतना ही नहीं हर राज्य में एरपोर्ट लेकर आई है समुधर पे सबसे बड़ा सेतु अटल सेतु लेकर आई है और चिनाब नदी पे दुनिया का सबसे उचा पुल चिनाब का पुल लेकर आई है हाईस टेफ डी आई लेकर आई है हाईस फॉरेंट एक्षेंड इसर्ब लेकर आई है fastest growing economy लेके आई है और जनाव फिल्म का डायलॉग होता था तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख वाला इंडियन पैनल कोट को तारीख का हिस्सा बनाकर भारती निया सहींता लेके आई है जो तीन साल के अंदर सारी तारीखों को खतम कर देगा मगर महोदय यह तारीख का रास थोड़ा और गहरा है क्योंकि जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होनी थी तो तारीख वो होनी थी कि प्रधान मंत्री को जाना था यानि तारीख उसका इंजार कर रही थी कि ऐसा प्रधान मंत्री आएगा जो उस दिन आकर प्राण प् आपको इजाजत ने नथी इज गॉइंगा निकॉर्ड प्लीज अरे सुनिये महोदेश प्रधान मंत्री भी कौन होगा जो पूरे देश का जना देश लेकर आया होगा और दूसरी बार भी लेकर आया होगा जो अपने घोशना पत्र में ये लिख के लाया होगा कि हम राम शास्त्री ढंग से प्राण प्रतिष्ठा होनी थी तो ग्यारा दिन का उगवास रखके तपस्या भी करनी थी तो ऐसा भी प्रधान मंत्री आने वाला था जो संकल्ब लेकर ग्यारा दिन की तपस्या करे और मैं महुदा एक और बात कहना चाहता हूं ग्यारा दिन नारियल का पानी पीके हम में से कितने लोग तपस्या कर सकते हैं महोदे वो जिस जो हर नवरात ऐसे रहता हो उसी के तपस्या का वो अभ्यास होगा और मैं बताना चाहता हूँ स्वामी गोविंद गिरी जी जो कोशा ध्यक्षे नियास के उन्होंने जब उपवास तुड़वाया तो उ ऐसे व्यक्तिकी पृतिक्षा थी तारीक को और फिर दक्षण में जाकर चाहें नासिक हो और फिर चाहें गुर्ययूर का मंदिर हो अथ्वा रामेश्वरम में खड़े होकर जब प्रधान मंत्री जी 22 कुओं के जल से इस्नान कर रहे थे जो भारत के संपून छेत्र का प्र प्रधान मंत्री की दरकार थी तारीक को क्योंकि राम का काज कौन कर सकता है गोसामी जी जी लिग गए हनुमान चालीसा में सब पर राम तपस्वी राजा जिनके काज सकल तुम साजा अगर राम तपस्वी राजा थे तो तपस्वी प्रधान मंत्री भी होना चाहिए था वो करने के लिए और इस तारीख का इंजार था तारीख का ये राज समझने के लिए हम आपको समझाएंगे भी तो शायद आप नहीं समझ पाएंगे और इसी लिए मैं कहना चाहता हूं कि इतना ही नहीं महत्पुन बात ये थी कि सबकुष शान्ती और सवहार से निपड गया जब राम मंदिर का मुद्दा उठा था तो कितने प्रकार की सीजे होती थी इसके लिए हमें निश्चित रूप से सरकार प्रधान मंत्री को धन्यवाद देना चाहिए पूरे देश वहजिस प्रकार का सवहार पूण बाता वरन रहा और महुदे नबे बान नबे में भारती नहीं अगल बगल भी बहुत कुछ हुआ था अपकी अगल बगल में भी शान्ती बनी रही ये तपस्वी राजा का प्रताब था और इतना ही नहीं महुदे अबू धावी में भी मंदिर बनने जा रहा है मुझे लगता है भारत के लिए अमरत काल में सांस्कृतिक दोरों का इस से बेहतर काल नहीं आ सकता था कि राम मंदिर भी बन रहा है और अबू धावी में भी मंदिर बन रहा है और मैं एक और बात कहना चाहता हूं मोदे ये हिंदू-मुस्लिम का विशय नहीं था ये भारत के जय और विजय का विशय था और उससे भी बढ़कर ये मूलियों का विशय था कौन से मूलिय थे एक मूलिय वो जिसमें भगवान राम उस मूलिय के परतीक बनते हैं जिसमें चार भाई हैं पिता के एक वचन पर वन चले जाना दूसरे भाई का जंगल जाना तीसरे भाई का खड़ाओं रखका शासन करना एक ये परमपरा थी और दूसरी परमपरा वो जिस बाबरी परमपरा में भी चार भाई थे शुजा मुराद दारा और और औरंग जेब एक न या भाई का सर इन दो मुल्यों के अंतर का ये प्रतीक था इसका हिंदू मुस्लिम से कोई नहीं था और मैं अपने विरोधियों को बताने चाहता हूं मानेवर उर्दू में भी एक रामायंड लिखी गई चकबस्त रामायंड और उसमें इसी मुल्य को अप्रिशेट किया गय रुखसत हुए वो बाप से लेकर खुदा का नाम और राहे वफा की मनजिलें अवल हुई तमाम यानि उनको तो दिखा की राहे वफा की कौन सी मनजिलें हैं जो अवल हो रही है मगर क्या बताऊं महोदे एक फैक्ट पताना चाहता हूं 22-23 दिसंबर 1949 की रात को जब सीराम लिला पर कट हुए तो सबसे पहले वो रोशनी किस ने देखी थी वो यूपी गवर्मेंट का एक सिपाही था जिसका नाम था अब्दुल बरकत उसने बाकादा मैजिस्टेट के सामने बयान दिया है कि रात में उसको दिव रोशनी दिखी और जब दिव रोशनी हटी तो वहाँ पर सीराम लला विराजमान थे अब्दुल बरकत को रोशनी उन्निस तो नन्चास में दिख गई मगर कुछ सियासत वालों को रोशनी दो हजार चौबिस में नहीं दिख रही है और मैं आपको बताना चाहता हूँ बावरी पक्ष के पहरोकार थे अकबाल अंसारी और ये उधारता देखिए कि सब को बुलाया गया विरोध करने वालों को बुलाया गया ट्रस्ट के द्वारा गोली चलाने वालों को बुलाया गया और अकबाल अंसारी प्रांड प्रतिस्ठा में आ गये उनका इकबाल तो बुलंद हो गया मगर इन लोग का इकबाल जमी दोज हो गया और मैं ये भी बताना चाहता हूँ उसका एक कारण है अन अलाइटर नोट इसको कोई परसनल न ले मौदय ये कहा जाता है कि हमारे हाँ राम का तत्व या इश्वर का तत्व कौन नहीं समझ पाता है जो कामी, क्रोधी, लोभी, खलकामी हो और राजनीत में वो नहीं समझ पाता जो सेकुलर और वामी हो अब मैं ये बताना चाहता हूँ महुदय कि जो लोग कहते हैं भगवान राम ने अपने जीवन में ये मंदिर किसीज का प्रतीक है कई लोग एक आद कोई शब्द लेकर बगैर पढ़े हुए, बगैर उस भाशा को जाने हुए अपनी बात कहने लगते हैं तो मैं बताना चाहता हूँ भगवान राम ने कौन मेरा भक्त है इसका बाकाइदा उधारन दिया है उन्होंने लिखा है जात पात कुल धरम बढ़ाई धन बल परी जन गुड चतुराई इन दस चीजों से मैं नहीं मिलता मैं कैसे मिलता हूँ, भक्ती से मिलता हूँ ये सारी दस चीजों हो किसी के पास और भक्ती नहों तो उन्होंने का भगत हीन नर मोहे ऐसे जल बिन बारिद लागे जैसे अर्थात अगर ये सब कुछ हो जात पात कुल धरम बढ़ाईए हो भक्ती नहों तो ऐसा जैसे बादल हो उसमें पानी नहों इसलिए भगवान ने इस बात का संदेश दिया और मैं एक विशे और कहना चाहता हूँ जब राम मंदिर का निर्मान हो रहा था तो कहा जाता था साब वैग्यानिक प्रमान दीजे मैं बस एक बिंदु विज्यान का भी और बताना चाहता हूँ यह विशुद्विज्यान है क्योंकि अगर आपने रामचरित मानस के शुरुआती स्लोक पढ़े हो तो उसमें बहुत साब लिखा सीता राम गुणगाम पुन्या अरण ने विहारिडियों अरथाद विशुद्विज्यान महारशी वालमिक ने लिखा और विज्यान क्या है पूछा गया था कि भगवान हुए कब ये तो बताइए यहां हुए के नहीं ये बताइए अब आप ये बताइए कि आज हम समय कहते उनका exact time लिखा है जैसे आज हम time कह रहे हैं दिल्ली में कुछ और है लंडन में कुछ और है तो एक GMT green mean time बताए गया पर अगर आप से पूछा जाए time का absolute measuring parameter क्या है which is equally applicable on earth, moon, solar system and any point in the space it is only the relative positions of planet और भगवान राम का वो exact relative positions of planet जो आइंस्टीन का fourth dimension कहा जा सकता है वो लिखा है कि मेश राशी में सूरे था, मकर राशी में मंगल था, तुला राशी में शनी था, मीन राशी में शुक्र था और जब नासा ने अपने ट्रेनिटोरियम gold software में डाला तो 514 BC की date निकल आई इस से जादा किसी को सबूत चाहिए विज्ञान का वो सबूत मिला और इतना ही नहीं मैं बताना चाहता हूँ जिन लोगों ने अगर पढ़ियो तो भगवान राम के जन्म के समय लिखा है कि चैत्र मास के समय शरद रितु थी अंगद बताते हैं कि अशुनी मास यानि आथ के अक्टूबर के समय वसंतरी तो थी और इतना ही नहीं कहा गया जब किश्किंदा से भगवान निकलते हैं तो धूम के तो टकराया था अमूल नक्षत्र से और जब एस्टो नामर्स ने इसकी गड़ना की तो वो ठीक डबल हो जाता है 14,000 साल पीछे आता है इसका मतलब इस प्रमान देखने हैं तो प्रमान जमीन के नीचे से भी निकले शाही फर्मानों से भी निकले और आसमान से भी निकले समस्त मर्यादाओं को पूर्ण करते हुए हमारे ये इस विशय के उपर आये और मैं एक बात और कह दूँ कभी कहा जाता था महार्शी वालमीक ने तो रामायन भगवान रामत के पैदा होने से पहले लिख दी थी और कहा जाता है भविश्व में जाके लिख दी ट्रेवल बैकवर्ड बकवास है क्या अगर किसी ने साइंस नहीं पढ़ी है तो उसे समझना चाहिए मगर मैं ये नहीं कहना चाहता हूं इसको कहके मैं कहना चाहता हूं हमारे रिशीत रिकाल दर्शी थे और ये टाइम ट्रेवल तो बहुत छोटी बात थी जो अब धीरे धीरे लोगों को समझ में आ रही है और मैं एक विश्यावर कहना चाहता हूं हम सब ने भगवान राम के मंदिर तो देखा वहाँ पर दूसरा सबसे बड़ा मंदिर कौन सा हनुमान गड़ी का आपने हनुमान जी के सैकुड हजारों मंदिर देखे होंगे इस देश में लवकुष का मंदिर देखा है कभी नहीं हमारे यहां पुत्र का महत्व नहीं है शिष्य का महत्व है भक्त का महत्व है हमारे यहां बाइलोजिकल सक्षेशन का महत्व नहीं है इस्प्रिचूल सक्षेशन का महत्व है इसी लिए दोणा जी के मंदिर मिलेंगे वो भी राम से जादा मिलेंगे और मैं तुम्हें यह कहना चाहता हूं महुदे एक बार एक डिबेट में हो कहने लगे की वही यूर टॉकिंग अबाउट दिराम टेंपिल हाव दस राम टेंपिल फिट्स इन ट्विट्स सेंचुरी एमर्जिंग इंड लीडर बनाना चाहते हैं और जब लीडर बनाना चाहते हैं तो इच्छुट सिंबलाइज शर्टन सेट अव वैल्यूज विच्विल इंस्पार दवर्ड और अगर सारे स्रेश्टम मानवी मूल्यों का प्रतीक कोई एक होगा तो वो भगवान राम का मंदिर होगा जो नमबर वन एनेक्सेशन दूसरे देश को मिला लो दूसरा है सब्जूगेशन वहाँ अपना डिपुटी अपाइंट कर दो और तीसरा है डॉमिनेशन उसके साथ संदी साइन कर लो भगवान राम ने क्या लंका को जीतने के बाद एनेक्सेशन किया नहीं क्या वहाँ पर को वो राम मंदिर दिखेगा जो पूरी दुनिया को बताएगा कि पीसफुल को एक्जिस्टेंस कैसे हो सकता है बगएर एक दूसरे से लड़े हुए इसलिए मैं कह सकता हूँ 21 सदी का महान भारत बगएर राम मंदिर के संभव ही नहीं है और अंत में मैं सिर्व यह कहना चाह है ता मगर यह वो लोग कहते हैं जो फूलों के हार पहनते हैं हमारे प्रधान मंत्री जी अंगारों के हार पहनते हैं और जो अंगारों के हार पहनते हैं वो इतिहास को बदलने में निश्यत रूप से सफल होते हैं इसलिए मैं अंत में यह कहना चाहता हूँ अपनी सरकार क काता हम मंदिर नहीं बनवा रहे मंदिर न्यास बनवा रहा हम सिर्फ मार्क प्रशस्त कर रहे हैं दूसरों ने कहा था कि हम वो बनवा रहे हैं तो हम सिर्फ उनके लिए कहना चाहते हैं प्रदान मंत्री जी की तरफ से कि अंगार हार उनका जिनकी सुनहाक समय रुख जाता है अंगार हार उनका जिनकी सुन हाक समय रुक जाता है आदेश इधर कर देते हैं इतिहास उधर मुर जाता है